नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg। सरसों का तेल एक ऐसा तेल है जो लगभग हर किसी के घर में पाया जाता है। खाना खाते हैं हम सरसों के तेल का। दोस्तों, सरसों का तेल का खाना अगर बनता है तो शनि भी आपका मजबूत होता है और राहु केतु भी शांत होता है। हम बात कर रहे हैं इस अमावस्या को क्या करें कि जीवन में कष्ट कम हो, रोग पीड़ा से मुक्ति मिले, शत्रु से भी मुक्ति मिले। तो चलिए सबसे पहले तो हम आपके बीमारियों की बात करते हैं, क्योंकि स्वस्थ शरीर रहने से ही उसमें स्वस्थ मन निवास करता है और आपका स्वास्थ्य ही आपका धन है। ये आप मान के चलिए, आपके पास अरबों की संपत्ति है, स्वास्थ्य ही आपका साथ नहीं दे रहा तो वो संपत्ति किस काम की भला। तो क्या करेंगे, अगर आपका स्वास्थ्य बहुत गड़बड़ रहता है, हमेशा ही गड़बड़ ही रहता है, तब ऐसे में इस अमावस्या तिथि को एक कटोरे में सरसों का तेल ले लें। स्टील का कटोरा लीजिएगा, थोड़ा सा लीजिएगा सरसों का तेल, एक चम्मच दो चम्मच। अब आप जिस भी भगवान को मानते हैं या फिर आपकी भक्ति जिस भगवान में है, उनका नाम लेते हुए सिर से सात बार उतार लें। अब उतारना है आपको एंटी क्लॉकवाइज। अब इसे आप घर के बाहर फेंक दें। शाम के बाद कीजिएगा ये उपाय और इस समय किसी से बातचीत नहीं करना है आपको। ऐसा करने से रोग का नाश होता है और फेंकने के बाद घर आ जाइएगा, पीछे मुड़कर मत देखिएगा। आप ये उपाय जरूर करें। अगर इस दिन शुक्रवार के दिन किसी कारणवश आप नहीं कर पाते हैं, तब ऐसे में आप शनिवार के दिन कर सकते हैं। कोई भी टोटका शनिवार के दिन करने से उसका फल जल्दी मिलता है और या फिर अमावस्या की तिथि को। अब हम बात करते हैं, अगर आपके दुश्मन आपको ज़्यादा परेशान कर रहे हैं तो आप क्या करेंगे? तब आप आज के दिन कभी भी, शाम रात कभी भी आपको जब भी मौका मिले, काली उड़द के अड़तीस दाने, दाल नहीं लेने हैं, समूचा उड़द लीजिएगा और चावल अक्षत जिसे कहते हैं, बिना टूटा हुआ चावल चालीस दाने लें और उड़द के अड़तीस दाने और एक नींबू आपको लेना है। अब आप कहीं भी मिट्टी में घर से बाहर कीजिएगा ये काम और ऐसे समय में कीजिएगा कोई टोके नहीं। थोड़ा सा गड्ढा कर लें, उसमें चावल और उड़द दोनों को डाल दें, नींबू काटकर ऊपर से शत्रु का नाम लेकर निचोड़ दें। ऐसा करने से आपके दुश्मन आपके प्रति जो बैर भाव रखे हैं, आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, वो नहीं कर पाएंगे। ऐसा करने से आपको दुश्मनों से पीछा छूट जाएगा आपका। अब हम बात करते हैं, ये तो थी एक उपाय जो आप आज के दिन जरूर करें। दोस्तों, जीवन में कई बार ऐसा समय आता है जब सामने वाला बहुत ताकतवर है, वो आपका दुश्मन है, बिना मतलब का परेशान कर रहा है, आप हर तरह से निराश हो चुके हैं, तब ऐसे में ये उपाय बहुत ही कारगर होगा।
अगर कोई आपको अनावश्यक परेशान कर रहा है तब आज के दिन भोजपत्र पर लाल चंदन से अपने शत्रु का नाम लिखें। एक शहद की छोटी सी बोतल लीजिएगा, पचास सौ ग्राम की आपको डाबर हनी मिल जाएगा मार्केट में, या फिर आप घर में सिंपल बोतल, कांच की बोतल लीजिएगा, उसमें भी भर के भोजपत्र पर जो आपने लाल चंदन से शत्रु का नाम लिखा है उसे शहद में डुबो दें। कोई भी शत्रु आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएगा। मान लेते हैं गरीबी आपका पीछा नहीं छोड़ रही है, कदम कदम पर आपको परेशानी बहुत आ रही है, तब क्या करेंगे? तब सरसों के तेल में गेहूं के आटे और गुड़ से आप सात मालपुए बनाएं। अब आग का पुष्प सिंदूर आटे के इस मालपुए पे रखें, एक सरसों का तेल का दिया लें और एक पत्तल लें। अब आप रात में इस अमावस्या की तिथि के रात में नहीं तो शनिवार की रात में भी कर सकते हैं। किसी भी चौराहे पर चले जाइए और वहाँ पर उस पत्तल में ये जो आपने मालपुए है उसे रखिए, दिया जला दें और कहें, हे मेरे दुर्भाग्य, तुझे यहीं छोड़े जा रहा हूँ, कृपा करके मेरा पीछा ना करना। और फिर पीछे मुड़कर मत देखिए, आप अपने घर चले आइए। हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर।